Hello friends, स्वागत है आप सभी का। आज एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक बता रहा हूँ, अंडरग्राउंड पाइपिंग, अंडरग्राउंड लेस किस प्रकार से लगाएंगे। जो लेस आप देख रहे हैं इसको अंडरग्राउंड तरीके से, अंदर से भी फिनिशिंग दिखे, बाहर से भी फिनिशिंग। तो आज हम लोग जानेंगे बोट नेक ब्लाउज पर एक डिज़ाइन किस तरह से बनाना है। आप सबका फेवरेट होता है बोट नेक। बोट नेक पर एक ईंट शेप का की होल क्रिएट करेंगे। उसके लिए पहले हम कर लेते हैं कटिंग। बाय डिफॉल्ट आपको इसमें सबसे पहले क्या करना है, शोल्डर लेना है। बोट नेक का गला लगभग चार इंच का, आर्म होल को आपको डाउन रखना है, शोल्डर को भी आर्म होल की तरफ डाउन रखना है। ये इस तरह से आपको पूरी मार्किंग्स कर लेनी है। चेस्ट का मार्क करना है, कमर का मार्क करना है। थोड़ा सा इसको शॉर्ट रूप में हम कटिंग को देख लेते हैं और फिर अपने मेन टॉपिक पर आएंगे कि एक्चुअल में उसको कैसे आप सेट करेंगे। आज की इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। चार इंच डाउन करके हम यहाँ पर बोट नेक का शेप दे देते हैं। चार इंच विड्थ भी रहेगी और चार इंच इसकी गहराई भी है, ठीक है। और डेढ़ इंच की दूरी से आपको इसको इस तरह से गोलाई शेप देना होता है। अब लगभग लगभग हम क्या करेंगे, एक इंच छोड़ देंगे। उसके बाद अप्रॉक्स सात इंच लेंगे, उसका सेंटर लेंगे साढ़े तीन, और उसके बाद यहाँ पर ईंट शेप का एक की होल तैयार करेंगे। राउंड शेप में भी होता है, ईंट शेप में भी होता है, जो आपको सही लगे दोनों कर सकते हैं। और उसके बाद ये पीछे का डॉट, बस इतना सा करना है। अब हम क्या करेंगे, ये आर्म होल शेप जैसा मैंने शुरू में कहा डाउन करना होगा आपको, तो ये डाउन करके एक इंच की दूरी से पहली गोलाई और ये दूसरी गोलाई पौने दो इंच की दूरी से। तो अभी हम आज की कटिंग में केवल पीछे पल्ले को देखेंगे क्योंकि हमें डिज़ाइन सीखना है। और मेन मुद्दा क्या है कि हमको अंडरग्राउंड पाइपिंग और अंडरग्राउंड लेस लगाने के लिए सीखना है, खास करके ईंट शेप में ये कैसे लगेगा, क्योंकि नॉर्मली तो आप पलटा लेते हैं कहीं पर अगर अच्छा सरफेस है तो, लेकिन जब राउंड घूमता है, कटिंग होता है, ईंट का शेप बनाना है, तब कैसे करेंगे, ये थोड़ा सा डाउटफुल रहता है। तो ये इस प्रकार से हम मेन फैब्रिक लेते हैं, इस पे करते हैं कटिंग और उसके बाद हम देखेंगे इस डिज़ाइन को प्रॉपर किस प्रकार से बनाना है। अभी अगर आप लोग पेपर कटिंग्स वगैरह मंगाना चाहते हैं, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ आप लोग पेपर कटिंग्स मंगा सकते हैं। अभी शानदार ऑफर चल रहा है, डिस्प्ले पे नंबर चल रहा है, उस पर आप लोग कॉन्टैक्ट करें और जल्द से जल्द मंगाएं। अभी हम इसकी कटिंग प्रॉपरली कर लेते हैं। जो गला है, है ना, जो ये ईंट का शेप है, ये सबको एक साथ काटना है, कहीं पर कुछ छोड़ के नहीं रखना, ठीक। अब इसके बाद देखो ये वाला शेप आएगा, ये वाला डिज़ाइन आएगा, बहुत खूबसूरत लगेगा। ये आपका मेन फैब्रिक हो गया, अस्तर हो गया, दोनों साथ ही साथ हैं। तो आपको मेन फैब्रिक पहले लेना है, उससे पहले आपको क्या करना है, डोरी पाइपिंग तैयार करना है। अब डोरी पाइपिंग बनाना कोई बहुत बड़ा चैलेंज तो नहीं रहा, क्योंकि आज के समय में डोरी पाइपिंग बहुत ईजी हो चुका है, है ना, क्योंकि इतनी सारी वीडियोज़, इतनी ट्यूटोरियल्स आपने यूट्यूब पर देखे हुए हैं। उसके बाद भी अगर मान लो आपको डोरी पाइपिंग बनाना नहीं आता तो वीडियोज़ को जा कर के देखिए, मैंने बहुत सारे वीडियोज़ डोरी पाइपिंग के ऊपर में दिए हैं। तो सबसे पहले डोरी को कपड़े पर इस तरह से अटैच करना है। उसके बाद जैसे ये एक्स्ट्रा कपड़ा रहता है इसको बराबर छांट के मिलाते हैं। अब यहाँ पर एक लेस है, देखिए ध्यान से, ये तिकोन शेप वाला लेस है, है ना, तिकोन कंगूरा वाला। इसमें हम क्या करेंगे, इस डोरी पाइपिंग के ऊपर में ये देखिए इसको फिट करेंगे। करना क्या है, आपका जो लेस है उसको आप नीचे रख दीजिए और इसके ऊपर लगा दीजिए पाइपिंग। अक्सर आप लोग देखते होंगे साड़ी के बॉर्डर वगैरह में इस तरह से लगे हुए आते हैं, तो वो लोग कैसे लगाते हैं, इसी तरह से लगाते हैं, ठीक है, आप भी लगा सकते हैं। तो ये इस टाइप से आपको इसको कंप्लीटली फिट करना है। सबसे पहले ये चीज हम केवल ईंट शेप पर देखेंगे, बोटनेक गले पर नहीं देखेंगे, ठीक। अब देखो ये वाला जो लेस है इसको आपको कहाँ फिट करना है, मेन फैब्रिक पर फिट करना है और इस तरह से फिट करना। देखिए इसमें हम जो फिट कर रहे हैं उसका तरीका क्या है कि हमने लेस को उल्टा रखा हुआ है, ये देखो, और जो आपकी डोरी है उसके राइट साइड से सिलाई चल रही है ताकि वो डोरी भी बाहर निकल के दिखे और लेस भी बाहर निकल के दिखे, फैब्रिक भी उल्टा लेस भी उल्टा। ये देखिए इस तरह से आपको, और ये जो कट्स हैं वो लगाने बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप कट्स नहीं लगाओगे तो वो फिनिशिंग के साथ फिर राउंड नहीं होगा आपका लेस, ठीक है। हम पाइपिंग भी लगाते हैं नॉर्मल इस तरह के जगहों पे, तो कट लगा के ही मोड़ना पड़ता है, है ना, नहीं तो ऐसे तो मुड़ेगा नहीं। हाँ, अब ये ध्यान रखना कि कट लगा रहे हैं तो डोरी पे कट नहीं लगना चाहिए। अगर डोरी पे कट लग गया ना तो प्रॉब्लम में पड़ जाओगे। तो ये इस टाइप से जो है इसको कंप्लीट फिट करना है। ये लास्ट वाला जो रहता है इसमें आकर अक्सर लोग फंसते हैं, तो इसको पहले काट देते हैं इस तरह से, ठीक है। अब क्या करेंगे, अस्तर लेंगे। देखो ध्यान से देखना, ये हमने अस्तर लिया, कपड़ा जैसा था वैसा ही रखा है, ठीक। अभी इसके ऊपर में हमने अस्तर रखा। अब क्या करेंगे, पलटी करके, ये देखो हमने अब क्या किया, कपड़े को उल्टा कर लिए हैं, अस्तर को ऊपर रखे फिर पलटा लिए, क्योंकि इधर से हमको डोरी विजिबल होगी अच्छे से, ठीक। तो यहाँ से ये देखो डोरी आपको महसूस होगा, दिखेगा, तो डोरी के राइट साइड से अगेन सिलाई चलानी है, ये इस टाइप से कंप्लीट। और जब डोरी के राइट साइड से सिलाई चलाएंगे, ऐसा मैं बोल रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या है कि वो जो प्लेजर है, प्लेजर के दोनों फुट हैं लेफ्ट एंड राइट, उसके बीच में ही रहनी चाहिए डोरी भी। तो आपकी मशीन की सुई भी बीच में है, सुई किधर है राइट साइड और डोरी किधर है लेफ्ट साइड, ठीक है। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और उसके बाद आपको इस प्रकार से इसमें कंप्लीट इसकी फिटिंग कर देनी है। किसकी, अस्तर की। अभी हमने क्या किया, खाली अस्तर को चिपकाए हैं। वापस ये कट लगा लेंगे, ध्यान रखना डोरी नहीं कटनी चाहिए। और कट लगाने के बाद देखो ये एक्स्ट्रा जो कपड़े हैं यहाँ से हल्का हल्का हम निकाल देते हैं, पलटाने में दिक्कत करते हैं, ठीक। इसको पूरा आपको काट के निकाल देना है। अब क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पे क्रीज लगा लो, ये ऐसे सभी तरफ अच्छे से क्रीज लगा लो। उसके बाद क्या करो, इसको अस्तर को इधर ला दो, ऐसे पलटा दो।
अब आपका कपड़ा सीधा हो गया, पाइपिंग और लेस भी सीधे हो गए। अब ऊपर से एक फिनिशिंग सिलाई यहाँ पर चलानी है। ये देखो, इस तरह से यहाँ पर आप सिलाई लगाएं। सिलाई लगाने से पहले अगर आपको लगता है कि और अच्छी फिनिशिंग देनी है, या अगर हमसे हाथ से नहीं जमा तो ऐसा अगर मन में डाउट आ रहा है, तो आप सिलाई लगाने से पहले पहले प्रेस लगा लें, ठीक, अच्छे से। उसके बाद आप सिलाई लगाएं। अब देखो, मेन तो यही था आज का हाईलाइट कि किस प्रकार से लेस और पाइपिंग को साथ में रख करके हम अंडरग्राउंड कर सकते हैं, इनविजिबल कर सकते हैं ना, अंदर से भी फिनिशिंग, बाहर से भी फिनिशिंग। लोगों के मन में जिज्ञासा रहती है इस तरह की चीज़ें सीखने की, जानने की। मैंने सोचा कुछ नया हो जाएगा, बता देते हैं। सभी तरफ से हम इसमें क्या करते हैं, किनारे किनारे सिलाई लगा करके चिपका देते हैं। और उसके बाद रही बात गले की, तो गले पर आप क्या कर सकते हैं, एक तो नॉर्मल पाइपिंग लगा सकते हैं, दूसरा आप इसमें उरेब पट्टी लगा सकते हैं, जो कि बोट नेक में मैं अक्सर बताया करता हूँ। तो आप लोगों ने बहुत सारे बोट नेक के डिज़ाइन देखे होंगे। बोट नेक की कटिंग वगैरह सीखनी है, सब कुछ मैंने बता रखा है। बोट नेक के फर्मा वगैरह मंगाने हैं, डिस्प्ले पे हमारा व्हाट्सअप नंबर जो चल रहा है उस पर आप इंक्वायरी कर सकते हैं। यहाँ पर भी हम डोरी पाइपिंग इस प्रकार से लगाएंगे, ये देखिए। और ये जो पाइपिंग है आपकी, इसको लगाने के बाद एक्स्ट्रा पाइपिंग काट के अंदर इसको फोल्ड कर देना है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस रहता है, है ना, बोट नेक बनाने का। और ये छोटी सी वीडियो थी आज की, जिसमें हमने बोट नेक पर एक डिज़ाइन भी देख लिया, साथ ही साथ कुछ नया भी सीखे कि किस प्रकार से लेस और पाइपिंग को एक साथ रख के हम अंडरग्राउंड कर सकते हैं। अब इसमें हम डॉट्स वगैरह लगा देते हैं और उसके बाद इसका फाइनल लुक देखेंगे और इस वीडियो को एंड करेंगे। तो आप लोग ज़रूर से कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा और डिज़ाइनिंग की आप लोग और वीडियोस देखना चाहते हैं कि आप लोग कटिंग स्टिचिंग के टिप्स देखना चाहते हैं, वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताएं। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की मज़ेदार वीडियोज़ आप लोग को देखने को मिलती रहें। ये जो टिप आपको लास्ट में दे रहा हूँ, ये क्या है कि जब आप डोरी को इस तरह से खींच देते हैं तो पाइपिंग जो हल्का फुल्का उठा हुआ दिखता है ना, वो बराबर जाके बैठ जाता है। तो ये वीडियो यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।